3 लाख रुपए प्राप्त करें घर बनाने या घर की मरम्मत के लिए Odisha में Mo Ghara Yojana के तहत एल। Odisha Mo Ghara Yojana 29 मई को नवीन पटनायक सरकार ने Mo Ghara Yojana शुरू करने की घोषणा की, जो उन लोगों को क्रेडिट लिंक्ड ऋण प्रदान करेगी जिनके पास अपने घर बनाने या मरम्मत करने के लिए पैसे की कमी है। यह उन लोगों के लिए महत्वपूर्ण है जो आर्थिक और सामाजिक रूप से कमजोर लोग हैं। जैसा कि बीजेडी का पांचवां कार्यकाल 4 साल तक चला, Odisha सरकार ने हाल ही में Mo Ghara Yojana सहित 18 महत्वपूर्ण योजनाओं को स्वीकार किया। Mo Ghara Yojana Odisha के बारे में अधिक जानने के लिए पढ़े, जिसमें इसकी विशेषताएं, उद्देश्य, विशेषताएं और लाभ, पात्रता आवश्यकताएं, आवश्यक दस्तावेज, आवेदन प्रक्रिया और बहुत कुछ शामिल हैं। 2023 Mo Ghara Yojana Odisha कार्यक्रम, जो श्री पटनायक के पांचवें कार्यकाल के चौथे वर्ष के अंत में प्रभावी हुआ, उन सभी परिवारों की मदद करेगा जिन्हें पहले सख्त पात्रता आवश्यकताओं या धन की कमी के कारण मौजूदा आवास कार्यक्रमों से बाहर रखा गया था, साथ ही साथ जिन्हें पहले निम्न प्राप्त हुआ था आवास के लिए आय वित्त पोषण और अब अपने घरों में सुधार या विस्तार के तरीकों की तलाश कर रहे हैं। क्रेडिट लिंक्ड housing स्कीम, जो पूरी तरह से राज्य के बजट द्वारा समर्थित है, को राज्य मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित किया गया था, जिसकी अध्यक्षता Odisha के मुख्यमंत्री करते हैं। ऋण आवेदन 15 जून 2023 से स्वीकार किए जाएंगे। नई Mo Ghara Yojana सोमवार को Odisha मंत्रिमंडल द्वारा उपयोग किए गए 18 सुझावों में से एक थी, जिसका नेतृत्व मुख्यमंत्री नवीन पटनायक कर रहे हैं। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक के दौरान यह निर्णय लिया गया। Odisha की मंत्रिपरिषद में 3 नए मंत्रियों को पेश करने वाले कैबिनेट बदलाव के एक हफ्ते बाद Odisha की राज्य सरकार ने 2024 के चुनावों की तैयारी में एक नई आवास जिम्मेदारी Mo Ghara, ग्रामीण क्षेत्रों में सरकारी आवास सहायता विकसित करने के 18 प्रस्तावों को मंजूरी दी। उनके लक्ष्यों को पूरा करने के लिए राज्य सरकार ग्रामीण क्षेत्रों में गरीब और निम्न मध्यम वर्ग के परिवारों को पंचायती राज एवं पेयजल विभाग में Mo Ghara Yojana के माध्यम से पैसा देगी। Odisha Mo Ghara Yojana का विवरण। Mo Ghara Yojana Odisha मिशन। राज्य मंत्रिमंडल ने Mo Ghara नामक एक नए आवास कार्यक्रम की अनुमति दी, जो गरीब और निम्न मध्यम आय वाले ग्रामीण Odisha परिवारों को अपने घर के सपने को साकार करने के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करेगा। इस पहल में उन सभी परिवारों को शामिल किया जाएगा जिन्हें सख्त योग्यता नियमों या पैसे की कमी के कारण आवास देने से मना कर दिया गया था। Mo Ghara Yojana Odisha लाभ और सुविधाएं। Odisha Mo Ghara Yojana की कुछ मुख्य विशेषताएं और लाभ। ग्रामीण गरीबों को पक्का घर दिया जाता है, जिससे उनके जीवन स्तर में सुधार होता है। यह ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबों को आपदाओं से कम सुरक्षित बनाता है। यह ग्रामीण गरीबों को बेहतर महसूस कराता है और उनकी गरिमा के योग्य बनाता है।
यह ग्रामीण क्षेत्रों की आर्थिक समृद्धि में योगदान देता है। कार्यक्रम के प्रतिभागियों को रुपए तक का गृह ऋण मिल सकता है। तीन लाख, जिसे साधारण भुगतानों में एक वर्ष की होल्ड अवधि के अपवाद के साथ दस वर्षों में चुकाया जा सकता है। कैबिनेट की घोषणा के अनुसार चार ऋण राशि स्लैब रुपए हैं। एक लाख, एक दशमलव पाँच लाख रुपए, दो लाख रुपए और रु। तीन लाख पच्चीस हजार रुपए से कम मासिक वेतन वाले और जिन्हें पहले कुल सत्तर हजार रुपए या उससे कम की आवास सहायता प्राप्त हुई है, वे मो घर कार्यक्रम के तहत ऋण के लिए पात्र हो सकते हैं। ऋण की राशि Mo Ghara Yojana Odisha ऋण सब्सिडी। Mo Ghara Yojana Odisha के लिए पात्रता मानदंड। Mo Ghara Yojana Odisha पात्रता के लिए मानदंड। Mo Ghara Yojana Odisha के लिए आवेदकों को निम्नलिखित योग्यता आवश्यकताओं को पूरा करना चाहिए। उम्मीदवार को Odisha का स्थायी निवासी होना चाहिए। Odisha में आवेदक के पास पक्का घर नहीं होना चाहिए और कच्चे घर में रहना चाहिए। उम्मीदवार को ईडब्ल्यूएस कार्यक्रम के लिए पात्र होना चाहिए। उम्मीदवार की घरेलू आय रुपए से कम होनी चाहिए। पच्चीस हजार प्रति माह। उम्मीदवार को पहले सरकारी आवास सहायता प्राप्त नहीं होनी चाहिए। Mo Ghara Yojana Odisha के लिए आवश्यक दस्तावेज। Mo Ghara Yojana Odisha के लिए आवश्यक कुछ महत्वपूर्ण दस्तावेज निम्नलिखित हैं। Passport size photo, Aadhaar card, मतदाता पहचान पत्र, पता सत्यापन, पहचान दस्तावेज, आवास प्रमाण पत्र, वास्तविक प्रमाण पत्र, बीपीएल का प्रमाण पत्र, ईडब्ल्यूएस का प्रमाण पत्र, Mo Ghara Yojana Odisha आवेदन पत्र। Mo Ghara Yojana Odisha के लिए आवेदन करने के लिए आवेदकों को नीचे उल्लिखित आवश्यकताओं को पूरा करना होगा। शुरू करने के लिए Mo Ghara Yojana Odisha की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं। वेबसाइट का होमपेज स्क्रीन पर दिखाई देगा। अप्लाई बटन पर क्लिक करें। लिंक पर क्लिक करने के बाद स्क्रीन पर एक एप्लीकेशन फॉर्म दिखाई देगा। अपना नाम, ईमेल पता, फोन नंबर और पता जैसी सभी आवश्यक जानकारी के साथ फॉर्म भरें। फिर सभी महत्वपूर्ण दस्तावेज अपलोड करें। अंत में आवेदन समाप्त करने के लिए सबमिट बटन पर क्लिक करें।